तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करने बाला हूँ कि अगर आपके पास कोई पुराने LCD या पर LED मोनिटर है उसमें हमें HDMI का पोर्ट देखने को नहीं मिलता है तो हम इसमें HDMI का कनेक्शन कैसे करेंगे जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हो यह है एक HDMI to VGA Converter जो कि आपको मार्केट में 200 से 300 में देखने को मिल जाता है आप online भी परजेज कर सकते हो हमापे आपको 300 में मिल जाएगा तो यह जो HDMI का पोर्ट दिया गया है यह हम लगाएंगे इसमें HDMI पोर्ट में और आपका जो monitor में VGA क्यों लगा हुआ है वह केवल आप इसके back side में लगा सकते हो स्क्रीव दिया होता है इसको connect करने के वाज इसको टाइट जरूर करें तो कई बार कैसा होता है connection दिला होने के वाग कारण हुए हमें proper visual देखने को नहीं मिलता है यह इसक्रीव को आप टा लेट और FTA scan का option देखने को मिल जाता है